क्या हनुमान जी से मिलना पॉसिबल है? दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि हनुमान जी आज भी सशरीर पृथ्वी पर विराजमान हैं और भक्तों की हमेशा मदद करते रहते हैं। तो सवाल उठता है कि क्या हम हनुमान जी से मिल सकते हैं? तो आंसर है हाँ, हम हनुमान जी से मिल सकते हैं। दोस्तों, tulsidas जी जो एक राम भक्त थे वो हनुमान जी से मिले थे। दोस्तों, लकी जी ने कमेंट किया था कि आप इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाइए, तो कमेंट के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, tulsidas जी हनुमान जी से कैसे मिले थे उसी के बारे में हम ये वीडियो बना रहे हैं, तो आप क्या कीजिए, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। अगर आप अपनी जिंदगी में कोई इंटेलिजेंट बंदा चाहते हो तो क्या कीजिए, जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन आ रहा है ना उसको भी जरूर दबा दीजिए। दोस्तों, tulsidas जी एक राम भक्त थे। वो काशी में रहा करते थे। दिन रात वो राम नाम का जाप क्या करते थे। सुबह नदी पर नहाने आते थे, पर वहां पर ही एक मरा हुआ पेड़ था। tulsidas जी नहाकर जाते वक्त उस मरे हुए पेड़ पर जल डाल दिया करते थे। तो रोज वो वैसे ही क्या करते थे, रोज नदी पर आना, नहाना और जाते वक्त उस मरे हुए पेड़ पर पानी डालना, यही उनकी दिनचर्या थी। पर उस मरे हुए पेड़ में एक प्रेत रहा करता था। रोज वो प्रेत देखा करता था कि tulsidas जी राम नाम जाप करते हुए आते हैं और यहाँ पर जल चढ़ाते हैं। तो कुछ दिन बाद वो पेड़ जिंदा होने लगा और हरा भरा दिखने लगा। इससे वो प्रेत बहुत प्रसन्न हो गया। जब अगली सुबह tulsidas जी पानी डालने आए तो वे प्रेत उनके सामने प्रकट हो गया। प्रेत को देखकर tulsidas जी डर गए। तब प्रेत ने कहा, अरे tulsidas, तुम डरो मत, मैं तुम्हारे कर्म से अत्यंत प्रसन्न हूँ। तुम जो चाहे मांगो, मैं तुम्हें दूंगा। तब tulsidas जी बोले, मुझे मेरे श्री राम जी के दर्शन चाहिए। तब ये सुनकर प्रेत बहुत प्रसन्न हुआ और मन ही मन सोचने लगा कि एक सच्चा भक्त भगवान के दर्शन के बिना और कुछ नहीं मांगता। ये tulsidas तो महान है। तब प्रेत ने कहा, हे tulsidas, मैं तुम्हें श्री राम जी से नहीं मिला सकता क्योंकि मैं एक प्रेत हूँ, पर एक व्यक्ति है जो तुम्हें श्री राम जी से मिला सकता है। तब tulsidas जी बोलते हैं, कौन है वो? तब प्रेत ने कहा, श्री राम जी का सबसे बड़ा भक्त ही तुम्हें श्री राम जी से मिला सकता है। तब tulsidas जी ने सोचा, श्री राम जी का सबसे बड़ा भक्त तो हनुमान जी हैं। तब प्रेत ने कहा, हाँ tulsidas, हनुमान जी ही तुम्हें मिला सकते हैं। तब tulsidas जी ने पूछा, मुझे हनुमान जी कहाँ पर मिलेंगे? तब प्रेत ने कहा, तुम यहाँ से सीधे चले जाओ, तुम्हें चित्रकूट नाम की नगरी मिलेगी। वहां पर एक मंदिर है, वहां पर हर सुबह राम नाम का कीर्तन चलता रहता है। वहां पर आने वाला पहला व्यक्ति और मंदिर से बाहर जाने वाला आखिरी व्यक्ति ही हनुमान जी होंगे। तुम उन्हें जरूर पहचान लेना। तब tulsidas जी प्रेत को धन्यवाद कहकर चित्रकूट नगरी की तरफ चल पड़े। जब वो चित्रकूट नगरी में पहुंचे तब रात हो चुकी थी। तब वो मंदिर में गए और वहां के लोगों से पूछा, ये राम नाम कीर्तन कब होता है? तब लोगों ने कहा, हर सुबह यहाँ पर राम नाम का संकीर्तन चलता है, आप सुबह आ जाइएगा।
तब tulsidas जी उनको धन्यवाद कहकर एक धर्मशाला में रुक गए। तो अगली सुबह tulsidas जी जल्दी उठकर नदी में स्नान करके मंदिर में आए तो उन्होंने देखा कि मंदिर में तो कोई भी नहीं है। तब tulsidas जी की नजर मंदिर के कोने में बैठे हुए एक आदमी पर पड़ी। वो आदमी बहुत बुजुर्ग और कमजोर था। तब tulsidas जी को प्रेत के वचन याद आए, मंदिर में आने वाला पहला और मंदिर से जाने वाला आखिरी व्यक्ति ही हनुमान जी होंगे। पर tulsidas जी को उस आदमी को देखकर लगा, ये बुजुर्ग और कमजोर आदमी हनुमान जी हो सकते हैं क्या? तब मंदिर में लोग आने लगे और राम नाम भजन प्रारंभ हुआ। भजन हुआ, राम जी की आरती भी हुई, प्रसाद बांटा गया। तब लोग एक एक करके जाने लगे। तब सब चले गए, पर tulsidas जी और वो आदमी वहां पर ही थे। तब tulsidas जी उस आदमी की तरफ गए और उनसे कहा, हे बाबा, भजन तो खत्म हो गया, सब चले गए, पर आप यहाँ पर क्यों बैठे हैं? आप भी अपने घर चले जाइए। तो उस बुजुर्ग आदमी ने कहा, नहीं भाई, मैं कमजोर हूँ, जल्दी से चल नहीं सकता, तुम जाओ, मैं बाद में सरकते हुए चला जाऊंगा। तब tulsidas जी को ये पता चल गया कि ये हनुमान जी ही हैं। तब वो उनके चरणों में गिर गए और बार बार मिन्नतें करने लगे कि हे प्रभु, आप मुझे दर्शन दीजिए, हे प्रभु, आप मुझे दर्शन दीजिए। तब हनुमान जी ने tulsidas जी को अपना रूप दिखाया। तब tulsidas जी ने आनंद विभोर होकर हनुमान जी को साष्टांग प्रणाम किया और हनुमान जी से कहने लगे, हे हनुमान जी, मुझे मेरे प्रभु राम के दर्शन करा दीजिए। तब हनुमान जी ने कहा, प्रभु राम तुम्हें कल मिलने आएंगे, तुम उन्हें जरूर पहचान लेना। अगली सुबह tulsidas जी के घर के सामने से ही दो राजकुमार जा रहे थे। उनकी आंखें बहुत तेजस्वी थी, उनके शरीर से तेज ऊर्जा निकल रही थी। तब tulsidas जी ने सोचा, लगता है कोई राजकुमार है, इतना ओज तेज तो राजकुमारों का ही होता है, जहां जा रहे हैं जाने दो। तो राजकुमार वहां से चले गए। तब हनुमान जी आए और tulsidas जी से कहने लगे, प्रभु राम तुम्हारे सामने ही थे, पर तुम उन्हें पहचान नहीं सके। तब tulsidas जी ने निराशा से अपना चेहरा नीचे कर दिया। तब हनुमान जी ने कहा, कोई बात नहीं, अगली सुबह फिर से राम जी तुम्हें मिलने आएंगे, तब उनको जरूर पहचान लेना। अगली सुबह tulsidas जी बैठे हुए थे। तब राम और लक्ष्मण जी बच्चे के रूप में आए और tulsidas जी से चंदन मांगने लगे। तब tulsidas जी उनके लिए चंदन पीसने लगे। तब हनुमान जी ने सोचा, अगर इस बार tulsidas ने राम जी को नहीं पहचाना तो गड़बड़ हो जाएगी। तब हनुमान जी एक तोते के रूप में आए और एक दोहा गाने लगे। चित्रकूट के घाट पर भरी संतन की भीड़, tulsidas चंदन घिसे तिलक करे रघुवीर। तब ये सुनकर tulsidas जी ये समझ गए कि ये दोनों बच्चे श्री राम और श्री लक्ष्मण ही हैं। तो उन्होंने साष्टांग दंडवत कर दिया श्री राम जी को। तब श्री राम जी ने उनको अपना दर्शन कराया। इसे tulsidas जी भाव विभोर हो गए। तो दोस्तों, ऐसे tulsidas जी ने हनुमान जी की मदद से श्री राम जी के दर्शन प्राप्त किए। तो इसमें सीख क्या है? अगर आप भगवान के सच्चे भक्त हैं तो आपको हनुमान जी जरूर मदद करेंगे।
हनुमान जी कलयुग में भक्तों को भगवान तक पहुंचाते हैं। अगर आप हनुमान जी को देखना चाहते हैं तो आपको भगवान की शुद्ध भक्ति करनी होगी। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप हनुमान जी को भी देख पाएंगे और प्रभु राम या प्रभु श्री कृष्ण जी को भी देख पाएंगे। इसीलिए अगर आप भक्ति करते हो तो हनुमान जी आपको भव सागर से पार होने में जरूर मदद करेंगे। इसलिए आप हरि भक्ति अवश्य करिए। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? मुझे पता है कि आपको बहुत ही अमेजिंग लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो आप क्या कीजिए, जरूर सर लाइक कीजिए और बहुत सारे शेयर कीजिए और थोड़ा बात कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बहुत सारा करवाइए, क्योंकि हम ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट, ऐसे अच्छे अच्छे कंटेंट हमेशा क्या करते हैं, हमेशा लाते रहते हैं ना। जरूर क्या कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो stay blessed, stay awesome and well made.